आज हम आ गए हैं एक और नई हेल्दी रेसिपी के साथ। Welcome back to healthydietaaru. I hope आप सभी अच्छे होंगे और सारी रेसिपीज़ को इंजॉय कर रहे होंगे, बना रहे होंगे, खा रहे होंगे, खिला रहे होंगे और अपनी सेहत का भी ध्यान रख रहे होंगे। तो आज मैं बनाने वाली हूँ palak paneer. हाँ, एक बार फिर, लेकिन इस बार थोड़ा सा डिफरेंट बनाऊँगी। लास्ट टाइम जब मैंने बनाया था तो आई होप आप सबने वीडियो देखा होगा, तो वो palak paneer थोड़ा सा डिफरेंट था। इस बार मैं थोड़ा अलग तरीके से बनाने वाली हूँ। बहुत सारी वैरायटी हैं palak paneer बनाने की, मतलब बहुत सारे तरीके हैं, आप उसको अलग-अलग तरीके से बना सकते हैं। तो मैं भी ना अलग-अलग तरीके ट्राई कर रही हूँ और आप लोग भी ट्राई कीजिए, तभी तो पता लगेगा यार सब में क्या डिफरेंस होता है। खाइए, खिलाइए और दूसरों से फीडबैक भी लीजिए, है ना। तो मैं तो घर वालों से ही ले लेती हूँ, आप लोग तो है नहीं, बट हाँ एक बार हम लोग मिलेंगे और एक बार ट्राई करेंगे, है ना, साथ में। तो आ, इसके लिए मैंने क्या किया है, मैंने ले लिया है आ, पालक। यहाँ मैंने जो पालक आ, लिया है उसकी जो मोटी-मोटी डंडियाँ थी ना उसको मैंने काट दिया है। तोड़ देना आप जो मोटी डंडियाँ हैं, अदरवाइज़ क्या होता है अगर मोटी डंडियाँ आप रखते हो ना तो उससे आ, palak paneer कड़वा होने के चांसेस रहते हैं। बहुत जो कोमल कोमल सी पत्तियाँ हैं ना बस उनको रखिए, आ, बड़ा जो पालक पत्ते होते हैं बस उनको रखिए, उसको आप अच्छे से धो लीजिए, साफ़ कर लीजिए, ठीक है। इसमें मैं डालने वाली हूँ दो टमाटर, एक प्याज और दो तीन हरे मिर्च, थोड़ा सा लहसुन, मतलब लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा अदरक। और इसमें मैं यूज़ कर रही हूँ ये पाँच छः मेरे पास काजू पड़े थे, तो मैंने आपको बताया ही कि मैं इस बार अलग तरीके से बनाने वाली हूँ, तो काजू मैं यूज़ कर रही हूँ। अगर आप इसको अवॉइड करना चाहते हैं तो अवॉइड सिंपली कर सकते हैं हम। इसके लिए आप इसमें एक काम कर सकते हैं कि काजू की जगह ना अगर आपके पास क्रीम है ताज़ा, तो जो दूध पे होती है ना हमारे पास, क्रीम भी नहीं है ना, तो अगर जो दूध की मलाई होती है ना वो आप लास्ट में यूज़ कर सकते हैं। तो इट्स मतलब टोटली ना अप टू यू कि आप कैसे इसको यूज़ करना चाहते हैं, कैसे बनाना चाहते हैं। बट ठीक है, अगर आपके पास काजू हैं तो आप यूज़ कर लीजिए, अगर नहीं है तो आप सिंपली अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। उसके बाद मैं इसमें डालने वाली हूँ पनीर, क्योंकि हम palak paneer बना रहे हैं तो ये पनीर क्यूब्स हैं, मतलब ये जो पनीर क्यूब्स आते हैं वो हैं। सिंपल पनीर भी आप यूज़ कर सकते हैं, उसके उसको क्यूब्स में काट सकते हैं, है ना। तो आ, ये है हंड्रेड ग्राम्स पनीर, तो आप इसको, हाँ, हम palak paneer बना रहे हैं तो ये तो हम यूज़ करेंगे, है ना, ऑब्वियसली। फिर हम क्या करने वाले हैं, हमने ले ली है कढ़ाई, लोहे की कढ़ाई हमने ली है, और उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा सरसों का तेल, यानी कि मस्टर्ड ऑयल। और अब हम क्या करने वाले हैं, इसमें हम जो हमारी हरी मिर्च थी ना दो तीन, उसको हम छोटे छोटे मतलब टुकड़े में काट के डाल देंगे।
और यहाँ पर ये हमारा हमने डाल दिया पालक। तो बहुत थोड़े से तेल में हमने डाल दी थी क्या, हरी मिर्च, और हमने डाल दिया अपना पालक, और जो हमारे पास चार पांच काजू थे या अगर हैं आपके पास तो वो आप डाल के इसको अच्छे से ना आ, मतलब बहुत देर तक नहीं भूनना है, भूनना है, क्योंकि क्या होता है ना पालक एकदम से भींच जाता है, मतलब एकदम कम हो जाएगा। बस थोड़ा सा इसका जो पानी है ना, मतलब जो कच्चापन होता है ना पालक के अंदर, तो वो थोड़ा सा निकल जाए, केवल इसलिए हमने इसको किया है। अदरवाइज़ ऐसा नहीं है कि आपको बहुत देर तक इसको पकाना है या भूनना है, ऐसा कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि वैसे भी हरी सब्जी को ना बहुत देर तक नहीं पकाना चाहिए। तो मैंने इसमें डाल दिया दोबारा से थोड़ा सा सरसों का तेल, और मैंने इसमें थोड़ा सा बटर भी यूज़ किया है। आ, बटर को अगर हम खाली डालते हैं ना तो क्या होता है, बटर जल जाता है, तो तेल के साथ मिक्स करके डालोगे ना तो चलेगा नहीं। और फिर मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा जीरा, ठीक है, और जीरे को हम अच्छे से भून लेंगे, चटकने देंगे। जब ये चटक जाएगा उसके बाद हम इसमें अपना डाल देंगे जो हमारी लहसुन और प्याज इस सब का जो पेस्ट था ना, केवल हमने इसमें लहसुन प्याज और अदरक उसका जो पेस्ट था उसको अच्छे से बना लिया था, और उसको हम भून लेंगे पेस्ट को, है ना। भूनने के बाद जब ये पूरा भुन जाएगा तो इस ये आपके ऊपर है, अगर आप इसमें डालना चाहते हैं हल्दी वगैरह, बट आज मैंने इसमें हल्दी यूज़ नहीं किया है। मैंने इसके बाद इसमें डाल दी है जो दो टमाटर थे उनकी प्योरी बना दी थी, तो प्योरी आप बनाकर डाल दीजिए, सिंपल छोटा छोटा भी काट के आप डाल सकते हैं। और उसको नमक डाल के हल्का सा, यहाँ पर भी देखना मैंने नमक डाला है, लेकिन नमक ना बहुत ध्यान रखना है, नमक बहुत कम डालना है, क्योंकि पालक ना कम हो जाता है तो हम क्या करते हैं, हम नमक ज़्यादा डाल देते हैं। उसके बाद नमक के बाद मैंने इसमें डाल दिया था थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ी सी कसूरी मेथी, है ना। कसूरी मेथी से ना इतना अच्छा टेस्ट आता है, मतलब अलग ही हो जाता है। तो इसमें हल्का सा पानी डाल के इसी टाइम पर मैं इसको, मतलब जो टमाटर की प्योरी है इसको मैं थोड़ा सा उबाल आने दूँगी और थोड़ा सा इसको गाढ़ा होने दूँगी, है ना। बहुत हल्का सा पानी डाला था। और फिर उसमें मैंने डाल दिया था ये पालक, जो मेरी पालक प्योरी, वो जो पालक था ना उसको आपने निकाल के ठंडा करने के बाद उसको ब्लेंड कर लेना, उसकी प्योरी बना लेना जिसमें हमारा काजू वगैरह था। और उसके बाद आप इसको थोड़ा सा बस एक उबाल आने देना, ज़्यादा नहीं इसको पकाना है। मैं अगेन आपसे कहूँगी क्योंकि पालक ना बहुत ज़्यादा देर तक हम पकाते हैं, एक तो पहली बात पकाना भी नहीं चाहिए, कोई भी सब्ज़ी हो बहुत देर तक नहीं पकानी चाहिए। और ज़्यादा देर पकाने से ना क्या होता है कि उसका कलर भी एकदम चेंज हो जाता है। और इसमें मैंने डाल दी हैं पनीर क्यूब्स एक उबाल आने के बाद, और बस उसके बाद आपकी तैयार है। क्योंकि ऑलरेडी ना आपने उसका जो कच्चापन था वो ऑलरेडी आप निकाल चुके हो, तो इसको बहुत देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा पकाना। इसमें मैंने थोड़ा सा मेरे पास मोज़रेला चीज़ रखा था तो मैंने उसको ग्रेट करके डाल दिया है। लेकिन ये ठीक है यार, ये आ, मेरा मन कर रहा था इसलिए मैंने डाल दिया। तो वो जो मोज़रेला चीज़ है ना, वो क्या हुआ ऊपर से थोड़ा पिघल गया। लेकिन आप इस चीज़ की जगह अगर आपको थोड़ा गार्निश के लिए चाहिए तो आप सिंपल जो आ, अमूल क्रीम आती है वो आप यूज़ कर सकते हो, या फिर आ, आपके पास घर की मलाई है तो वो यूज़ कर सकते हो, अच्छे से फेंट के उसके ऊपर डाल सकते हो। तो फ़िलहाल मेरी तैयार है ये palak paneer ki sabji और ये बहुत टेस्टी, आप एक बार ट्राई करना क्योंकि आ, आपकी ना जो ढाबे की ढाबे का पनीर palak paneer होता है या फिर रेस्टोरेंट का होता है ना, उसको एकदम फेल कर देता है। और ट्रस्ट मी, जो स्वाद अपने हाथों में होता है ना, चाहे रूखा सूखा जला भुना बने, लेकिन इतना अच्छा लगता है ना वो, इतना अच्छा और इतना सेटिस्फेक्शन देता है ना कि बस मन करता है यार हम तो बहुत ही आ, मतलब अच्छे शेफ़ हैं, है ना। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से बनाए थे चावल, उनको मैंने छौंक लिया था, मतलब उनको अच्छे से फ्राई कर लिया था। और अगेन मैंने बनाई है बीट रोटी, थोड़ा सा मैंने रखा है सैलड। तो आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी और आप भी ऐसी अच्छी अच्छी चीज़ें, बीट रोटी, palak paneer, चुकंदर, ये सारी चीज़ें ना अपनी डाइट में शामिल कर रहे होंगे और हेल्दी रहने की जो हैबिट्स हैं वो अपने अंदर डाल रहे होंगे। साथ साथ ग्रो करते हैं ना, है ना। तो आई होप आप सभी अच्छे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। मिलते हैं अपनी अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।